नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताएंगे कि सीएससी का जब भी रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसके लिए टीईसी का सर्टिफिकेट नंबर की ज़रूरत पड़ती है। टीईसी का सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है पिछले वीडियो में हमने बताया था, लेकिन आज की इस वीडियो में बताएंगे कि टीईसी का एग्ज़ाम कैसे दिया जाता है, वो पूरा प्रोसेस लाइव हम दिखाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में हमने बताया था कि जब भी भी सीएससी का रजिस्ट्रेशन करेंगे तो यहाँ पे टीईसी का सर्टिफिकेट नंबर की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए इसका रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है, इसमें क्या-क्या प्रोसेस लगता है, वो सारा चीज़ें हमने पिछले वीडियो में बता दिए हैं। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो पहले हम इसमें लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे लॉगिन विथ अस पे क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल के आएगा। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उसका जो भी लर्निंग के लिए यहाँ पे कुछ मटेरियल्स दिए गए हैं, जैसे कि पीडीएफ में अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पीडीएफ में भी पढ़ सकते हैं। अगर इसका कुछ वीडियो दिया हुआ है जैसे कि इंग्लिश इंग्लिश में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वो यहाँ पे देख सकते हैं, और हिंदी में भी अलग से दिया गया है। और इसमें 10 मॉड्यूल्स है और 10 मॉड्यूल्स में से ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। उसके बाद ये अगर कंप्लीट कर लेते हैं तो एक असेसमेंट कंप्लीट करना होगा। लर्निंग के बाद यहाँ पे असेसमेंट में आएंगे। असेसमेंट में आने के बाद यहाँ पे 10 मॉड्यूल दिया हुआ है और हर एक मॉड्यूल में 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप देख सकते हैं कि जो पहला मॉड्यूल है उसमें एग्जाम स्टेटस में अनलॉक हुआ है लॉक। जैसे ही इससे 10 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट करने के बाद दूसरे मॉड्यूल का जो लॉक है वो अनलॉक हो जाएगा। तो इसी तरह से एक मॉड्यूल कंप्लीट करेंगे तो दूसरा मॉड्यूल अपने आप अनलॉक हो जाएगा। तो बारी बारी करके प्रत्येक मॉड्यूल को आप कंप्लीट करेंगे। दसों मॉड्यूल कंप्लीट करने के बाद उसके बाद आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो पहले हम एक मॉड्यूल आपको दिखा देते हैं कैसे इसे कंप्लीट किया जाता है। ये अनलॉक वाले लॉक पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट एग्ज़ाम पे क्लिक करेंगे। एग्जाम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, which of these is an example of entrepreneurship. इनमें से जो भी आपको क्वेश्चन आपके अकॉर्डिंग सही लग रहा है उस पर टिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे क्वेश्चन में जो भी आपको सही आंसर लगता है उस आंसर पे टिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे। ऐसे ही दसों क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि फर्स्ट मॉड्यूल्स का एग्जाम हो चुका है, यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप का जो 10 क्वेश्चन था उसमें से 8 क्वेश्चन सही हैं और वहाँ पे दिखा दिया गया है कि आप पास हो चुके हैं, उसका स्टेटस शो कर दिया गया है। दूसरा जो मॉड्यूल है उस दूसरे मॉड्यूल का एग्जाम स्टेटस में आप देख सकते हैं कि जो लॉक था वो अनलॉक हो चुका है। तो दूसरे मॉड्यूल को ऐसे ही असेसमेंट कंप्लीट करेंगे, जब कंप्लीट हो जाएगा तो तीसरा मॉड्यूल्स ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा। इस तरह से दसों मॉड्यूल को हम अनलॉक करेंगे और उसका कंप्लीट करेंगे क्वेश्चन।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जितने भी मॉड्यूल्स थे असेसमेंट के वो सारे हमने कंप्लीट कर लिया है और सब में हम पास हो चुके हैं। आप देख सकते हैं सारा कंप्लीट करने के बाद फाइनल एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। दोस्तों एक और चीज़ इसमें बता दें कि इस एग्ज़ाम को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे के बीच में ही आप दे सकते हैं। अब नीचे आएंगे, टेस्ट एग्ज़ाम पे क्लिक करेंगे। टेस्ट एग्ज़ाम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा, तो लैंग्वेज को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पर क्लिक कर देंगे। जो हम फिलहाल ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं इस ब्राउज़र पर हम एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। इसके लिए CSC का सिक्योर ब्राउज़र डाउनलोड करना होगा, उसे इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद उसमें ये एग्ज़ाम दिया जाएगा। तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये डाउनलोड होने लगा। डाउनलोड होने के बाद इसे इंस्टॉल करेंगे। ये डाउनलोड हो चुका है, इस पर डबल क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, एवरीवन पे करके नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट। ये इंस्टॉल कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे क्लोज कर देंगे। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं if CSC secure browser is install click on. तो हमने इंस्टॉल कर लिया है। तो उसके बाद स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे परमिशन मांग रहा है तो यहाँ पे अलाउ करके उसके बाद ओपन सेफ एग्जाम ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके लैपटॉप में या डेस्कटॉप में कैमरा लगा होना चाहिए, क्योंकि कैमरा लगेगा तभी एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। इसके लिए फ़ोटो क्लिक करनी पड़ेगी। आप देख सकते हैं कि कैसे फ़ोटो आपको क्लिक करना है। क्लिक आपको सामने बैठकर उसका सीधा फ़ोटो आना चाहिए, इस तरह से फ़ोटो नहीं आना चाहिए। तो इसके लिए यहाँ पे आपका फ़ोटो यहाँ पे आएगा। उसके बाद क्लिक योर इमेज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आधार का एक फ़ोटो खींचना पड़ेगा। तो आपको आधार दिखाया जा रहा है कि किस तरह से फ़ोटो खींचना है। तो अपने आधार को कैमरे के सामने रखेंगे, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे वेब कैमरा के सामने अपना आधार कार्ड रखेंगे और यहाँ पे click your ID card image पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि waiting for approval please wait. तो ये फ़ोटो जो अभी हमने क्लिक किया है ये अपलोड हो रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं your number is 20 in wait list, और वेटिंग लिस्ट में हमारा 20 नंबर पे है, वो 19 नंबर हो गया। अब इसमें मैक्सिमम 2 मिनट का टाइम लगेगा लगेगा हमें अप्रूवल मिलने में, तो उतना वेट करेंगे। यहाँ पे दोनों चीज़ें अप्रूव हो चुका है और यहाँ पे स्टार्ट टेस्ट के सामने कुछ सेकंड चल रहे हैं। ऊपर लिखा हुआ भी है कि क्लिक ऑन स्टार्ट टेस्ट और your test will automatically start after 60 second, यानी कि आप यहाँ पे क्लिक करके तुरंत आप अपना एग्ज़ाम स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर 60 सेकेंड के बाद ऑटोमेटिक ये टेस्ट एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। अगर हमें 60 सेकेंड का वेट नहीं करना है तो यहाँ पे स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे टेक्स्ट का कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, सर्टिफिकेट कोर्स, और यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 क्वेश्चंस आएंगे और इसमें जो टाइम लगेगा 60 मिनट का टाइम मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे करे जो भी आप क्वेश्चन सही करेंगे तो उस पर एक मार्क मिलेगा और जो क्वेश्चन गलत होगा उस पर जीरो मार्क, यानी कि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं है। यदि आप इस पर कोई प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रैक्टिस टेस्ट पे क्लिक करके इसका प्रैक्टिस भी देख कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चंस आया हुआ है, इनमें से कौन सा सही है उसके बाद यहाँ पे टिक करके आप नेक्स्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट करने के बाद दूसरा क्वेश्चन करेंगे, यानी कि यहाँ पे प्रैक्टिस भी लाइव कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे एंड टेस्ट कर देते हैं। और यहाँ पे टैब में आपने देखा ही कि ये जो भी स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन था कि एग्जाम में कितने मार्क्स आएंगे वो सारा चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है। सिक्योरिटी इंस्ट्रक्शन में क्लिक करेंगे तो इसमें क्या क्या सिक्योरिटी है वो सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। During test user should not be switch between the test page to any other page, कोई इस पेज से कोई दूसरे पेज पे नहीं जा सकते एग्जाम देने के समय। और दूसरा है once logged in user can not log log in from another browser and same browser type. जब लॉग इन कर लिए हैं तो इसी ब्राउज़र में दूसरे पेज पे आप नहीं जा सकते, तो ये सिक्योरिटी रीज़न है। और नेविगेशन टूल्स में नेविगेशन टूल में ये दिया गया है कि आपको किस तरह से एग्ज़ाम दिया देना है। यहाँ पे फ्लैग का फ्लैग से क्या होता है, टू रेस्पॉन्ड लेटर, यानी कि फ्लैग पे क्लिक कर देंगे तो इसको हम बाद में इसको रिस्पॉन्ड करेंगे या अटेम्प्ट करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा। प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो जो पिछला क्वेश्चन है उस पर आ जाएंगे और इन टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा और सबमिट हो जाएगा। अब नीचे कुछ दिया हुआ है, इस तरह का अगर कलर बनता है तो यहाँ पे इसका मतलब ये होता है कि अटेम्प्ट कर चुके हैं। अगर रेड कलर का होता है तो फ्लैग का मतलब होता है कि इसको बाद में हम करेंगे। और इस तरह का अगर कलर बना होता है तो इसका मतलब ये है कि अन अटेम्प्ट, उस क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट किया ही नहीं है। तो चलिए अब एग्ज़ाम स्टार्ट करते हैं। एग्ज़ाम स्टार्ट करने से पहले हम इस पर इस जो चेक बॉक्स है इस चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे, उसके बाद स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक करेंगे। तो इस तरह से एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो बारी बारी करके 50 क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। ये सारा क्वेश्चन एक घंटे के अंदर आपको कंप्लीट करना होगा। जब कंप्लीट हो जाएगा तो कोने में एंड टेस्ट दिया हुआ है उस पर क्लिक कर देंगे तो आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा तो आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पे दिखाई देगा कि टेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली। उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड होगा जो कि हम आपको दिखा देते हैं। उसके बाद अपने डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। डैशबोर्ड पे आप देख सकते हैं कि असेसमेंट कंप्लीट 10, यानी कि जो असेसमेंट में जो टेनों मॉड्यूल दस मॉड्यूल्स थे वो सारा कंप्लीट हो चुका है, वो यहाँ पे दिखा रहा है। और जो हमने एग्ज़ाम दिया है उसका यहाँ पे सर्टिफिकेट भी शो हो रहा है डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पे डाउनलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका सर्टिफिकेट यहाँ पे इस तरह से शो हो जाएगा। इसे प्रिंट आउट करके अपने दुकान में या जहाँ पे भी आपने दुकान खोला है वहाँ पे लगा सकते हैं। सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के बाद आपका सर्टिफिकेट इस तरह से दिखेगा। आप देख सकते हैं कि रेफरेंस नंबर जो दिया हुआ है वो यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद आपका नाम, पिता का नाम, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट यहाँ पे शो कर देगा। अब नीचे क्या है कि जो TEC certificate था उसका नाम चेंज करके CCE कर दिया गया है। जब ये CCE का या TEC का सर्टिफिकेट जब मिल जाएगा तो आप CSC के लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो इसको रजिस्टर्ड करने के लिए इसके साइट पे जाकर और यहाँ से CSC VLE पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो आपको सर्टिफिकेट नंबर मिला है यानी कि TEC का सर्टिफिकेट नंबर मिला है वो यहाँ पे टाइप करेंगे, मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, उसके बाद कैप्चा डालकर सबमिट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों इसका आगे का प्रोसेस जो CSC का रजिस्ट्रेशन होता है उसका प्रोसेस हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि कैसे उसका पूरा फॉर्म फिलअप किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों आज का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।